जिनेन्द्र, आज मैं BHAKTHAMAR स्तोत्र की रचना की पावन कथा आपके सामने प्रस्तुत करती हूँ। बहुत समय पहले की बात है, एक राज्य था, राजा भोज नाम के राजा वहाँ राज करते थे। एक दिन वो अपने मंत्रियों के साथ राज दरबार में बैठे हुए थे, तभी एक डिस्कशन शुरू हुई। कुछ मंत्रियों ने कहा, चलो हम कुछ ज्ञान अर्जित करते हैं, लेट्स गेट सम नॉलेज। और इसीलिए राजा ने पंडित धनंजय जी को राज दरबार में बुलाया। पंडित जी तो बहुत बड़े ज्ञानी थे और इसीलिए कुछ लोग उनसे बहुत जेलसी करते थे। जैसे ही पंडित जी राज दरबार में पधारे, सारे मंत्रियों ने शोर मचाकर उनका मजाक उड़ाना शुरू कर दिया, उन्हें गलत गलत बोलने लगे। कुछ मंत्रियों ने कहा, इनको तो कुछ नहीं आता, ये तो सिर्फ नाम के पंडित हैं। अगर हमें रियल में कोई ज्ञान लेना है तो हमें इन्हीं के आचार्य से शास्त्र चर्चा करनी चाहिए। राजा भोज को पंडित जी के गुरु को जानते थे, उनका नाम था मानतुंग आचार्य जी। और इसीलिए राजा ने कहा, ठीक है, मंत्रियों को शांत करने के लिए हम पंडित जी के आचार्य से ही शास्त्र चर्चा करेंगे। और इसीलिए एक दूत यानी एक मैसेंजर को राजा बुलाते हैं और कहते हैं, जाओ जाकर मानतुंग आचार्य जी को लेके आओ। दूत मानतुंग आचार्य जी के पास जाकर उन्हें रेस्पेक्टफुली नमन करके कहता है, हे मुनिराज, आपको राजमहल में राजा ने बुलाया है, आप राजमहल पधारे और हमें कुछ उपदेश दे। तभी मानतुंग आचार्य जी ने कहा, हम तो साधु हैं, हम अपना इंडिपेंडेंट हैं और हम हम हमारे मर्जी के मालिक हैं। हमने तो सारा संसार छोड़ दिया है, हम राजमहल नहीं आ सकते। ये बात दूत राजा को वापस आके बताता है, तब भी राजा नहीं मानते। वो वापस दूत को भेजते हैं और कहते हैं, जाओ जाकर मानतुंग आचार्य जी को लेके आओ। इस बार भी दूत के रिक्वेस्ट करने पर मानतुंग आचार्य जी नहीं माने और ये देखकर कुछ मंत्री राजा को भटकाते हैं और कहते हैं, मानतुंग आचार्य जी को तो कुछ नहीं आता, इसीलिए आपके बार बार रिक्वेस्ट करने पर वो राजमहल नहीं पधार रहे हैं। ये सुनकर राजा को बहुत गुस्सा आया और उन्होंने कुछ सैनिकों को बुलाया और कहा, जाओ जाकर मानतुंग आचार्य जी को बंदी बनाकर यहाँ लेके आओ। और सारे सैनिक मानतुंग आचार्य जी के पास जाकर उन्हें बंदी बनाकर उन, उन्हें बंदी बनाकर राजमहल में लेके आते हैं।
और राजा जब मानतुंग आचार्य जी से उनका ना आने का कारण पूछते हैं, तब मानतुंग आचार्य जी चुप रहते हैं। और ये देखकर राजा को बहुत गुस्सा आता है और वो उन्हें बहुत भारी भारी जंजीरों में बाँध देते हैं। वो जंजीरें इतनी भारी होती है कि मानतुंग आचार्य जी से तो उठा भी नहीं जा रहा था, पर फिर भी वो शांत रहे और जंजीरों के रगड़ने पर उनके शरीर से खून भी निकल रहा था, पर फिर भी वो चुप रहे। ये सब देखकर राजा को बहुत गुस्सा आया और राजा ने 48 तालों में बंद कर दिया मानतुंग आचार्य जी को। मानतुंग आचार्य जी आदिनाथ दादा की स्तुति में लीन थे, जिसे हम आज भक्तामर स्तोत्र कहते हैं। जब भी वो एक गाथा बोलते, एक ताला टूट जाता और इसी तरह 48 गाथा बोलने पर 48 ताले टूट गए। ये सब देखे सारे सारे सैनिक चौंक गए और राजा के पास जाके ये सब बताया। तभी राजा ने सोचा, अरे ये क्या किया मैंने, ये मुनिराज तो आदिनाथ दादा की स्तुति में लीन थे, मुझे इनसे क्षमा मांगनी चाहिए। और राजा के साथ सभी मंत्री मानतुंग आचार्य जी से क्षमा मांगते हैं। तो ये थी भक्तामर स्तोत्र की पावन रचना की महान कथा। तो हम भी अब रोज एक गाथा भक्तामर की रोज पढ़ेंगे और हमारे जीवन को सफल बनाएँगे। जय जिनेन्द्र।